तो ये जो Contract Signing है ना, ये Contract Signing एक सेगमेंट की नहीं बल्कि पूरे शो की थी, because मजा तो बहुत आया और शो की एंडिंग के अंदर तुम्हें एक पुराने रॉयल रंबल का एंडिंग याद आ गया होगा। So hello everybody and welcome back to new video. And मैंने थोड़ा घुमा फिरा के बता डाला है, लेकिन आज होता है SmackDown का main event Randy Orton versus Solo का मैच। और ये मैच तब हुआ जब सोलो सिकोआ और ब्लड लाइन ऑलरेडी एजे स्टाइल्स और एलए नाइट की धज्जियां उड़ा चुकी थी। तो क्या कुछ हुआ आज के SmackDown के अंदर जब होने वाली थी Roman Reigns की Contract Signing, because आखिरी में Roman Reigns को एक रॉयल रंबल वाला RKO पड़ा है। So without wasting any time let's begin this video. देखो हुआ क्या कि शो के ऊपर पहले जो Contract Signing का सेगमेंट है वो शो की ओपनिंग टाइप में होना था। तो हुआ क्या वहां पे कि Randy ऑर्टन आ गए, एलए नाइट आ गए, एजे स्टाइल्स आ गए, सभी आ गए थे, निक ऑल्डिस आ गए, लेकिन रोमन अपीयर ही नहीं हुए। पॉल हेमन ने आगे कहा कि भैया Roman Reigns आने ही नहीं वाले हैं। तो निक ऑल्डिस ये कहते हैं कि ठीक है भाई, उससे कह देना कि तीन लोगों ने साइन कर दिए, अगर वो नहीं आएगा तो ये तीनों ही कंपीट करेंगे एक वैकेट अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप के लिए। अब इसके बाद Roman Reigns बैक स्टेज के ऊपर कहते हैं जाओ भाई सबको तबाह कर दो, ऐसी तैसी कर दो सबकी। तो हुआ क्या उसके बाद कि एलए नाइट और एजे स्टाइल्स के शो के ऊपर मैच होना था, तो सोलो कहते हैं भाई मैं सबकी टेक केयर ऑफ कर लूंगा। तो सोलो इनके मैच में इंटरप्शन करते हैं जिमी के साथ में, और वो एलए नाइट और एजे स्टाइल्स दोनों की धज्जियां उड़ाते हुए नजर आए। फिर फाइनली वो कहते हैं भैया दो डाउन हो चुके हैं, एक बचा है जो कि Randy ऑर्टन है, और Randy ऑर्टन कॉल आउट करते हैं शो के मेन इवेंट के अंदर। इन दोनों का भी मैच होता ही अच्छा खासा मैच था। अब हुआ क्या कि जिमी उसे इंटरप्ट करने का ट्राई करते हैं, लेकिन एलए नाइट एजे स्टाइल्स किसी तरीके से बैकअप की तरह आते हैं और यही मौका मिलता है Randy ऑर्टन को एक RKO लगाने का, और ऑर्टन की इस वाले मैच में विक्ट्री हो जाती है। इसके बाद रिंग के बीचों बीच में तीनों सुपरस्टार्स आपस में खड़े होते हैं, निक ऑल्डिस होते हैं रिंग साइड के ऊपर, और अचानक से होता है कि एलए नाइट एजे स्टाइल्स के ऊपर अटैक करते हैं। फिर Randy ऑर्टन देखते हैं और वो एलए नाइट को RKO लगाते हैं। जब एजे स्टाइल्स खड़े होते हैं वो एजे स्टाइल्स को भी RKO लगाते हैं। थोड़ी देर बाद आउट ऑफ नोवेयर पीछे से Roman Reigns आए, सुपरमैन पंच लगा उन्होंने हमारे क्या नाम है Randy ऑर्टन को, और उसके बाद वो निक ऑल्डिस को बुलाते हैं अपने पास में टॉन्ट की तरह, उससे कॉन्ट्रैक्ट लेते हैं, साइन करते हैं, और वो कॉन्ट्रैक्ट जानबूझ के नीचे फेंकते हुए नजर आए। अब जब वो कॉन्ट्रैक्ट नीचे फेंकते हैं निक ऑल्डिस तो उठाते नहीं भाई, क्योंकि उनमें भी चौड़ है। लेकिन उसके बाद जब Roman Reigns स्पीयर देने का ट्राई करते हैं Randy ऑर्टन को, ऑर्टन अगर तुम्हें याद होगा एक बार इस तरीके से उन्होंने रोमन को रॉयल रंबल से एलिमिनेट किया था, सेम वही स्पीयर मिड एयर RKO, सीधा Randy ऑर्टन Roman Reigns का खात्मा करते हैं। Randy ऑर्टन हंस रहे होते हैं, निक ऑल्डिस तो कॉन्ट्रैक्ट लेते हैं और रोमन की आंखों के सामने रखते हुए नजर आए। और कुछ इस तरीके से ये पूरे तरीके से शो एंड हुआ, यानी कि आज Randy ऑर्टन ने आरकेओ ही RKO मचा दिया पूरे शो के ऊपर। मुझे लग रहा है बस जिमी उसो बचे थे, बाकी तो सबको पड़ ही गया था, और निक ऑल्डिस को तो पहले पड़ चुका है। चलो by the way that is it for today video. अगर तुम्हें ये वाली वीडियो पसंद आई है, इस वाली वीडियो को तुम लोग नीचे लाइक कर सकते हो। तुम्हें कैसे लगी ये चीजें जो कि हुई आज SmackDown के शो के अंदर बताना कमेंट सेक्शन में। साथ ही में जो लोग चैनल के ऊपर न्यू है सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर देना चैनल को, बेल नोटिफिकेशन को कर देना ऑन। मैं तुमसे मिलता हूं आके नेक्स्ट वीडियो के अंदर बहुत ज्यादा जल्दी। Till then bye bye, take care.